हेलो दोस्तों मैं हूँ दिपांकर एक और नए वीडियो के साथ और इस वीडियो में हम बात करेंगे एक और नए स्मार्टफोन की इंडिया एक इतना बड़ा मार्केट है स्मार्टफोन का कि सभी स्मार्टफोन कंपनिया यहां आना जाती है इसी सीरीज में वियतनाम का एक popular smartphone brand Movistar भी इंडिया में आ गया है और इसने आज ही अपने दो नए फोन लॉंच किये हैं Movistar XQ Dual उन्ही दोनों में से एक फोन है और इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा इस फोन के इंबॉक्सिंग और बताऊंगा आपको इस फोन के features और specifications Movistar XQ Dual बेसिकली एक selfie phone है इस फोन की कीमत है केवल 8000 रुपए और ये flipkart.com पे ही मिलेगा इस फोन ने आपको मिलता है dual front camera और 7 front camera flash भी मिलता है बाकी के specifications की बात हम बात में करेंगे चलिए पहले इस फोन के इंबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि इस box के अंदर आपको फोन के साथ और क्या-क्या मिलेगा ये है black color variant Movistar XQ Dual का इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे उससे पहले देखते हैं कि इस box में और क्या-क्या है और यहां पे है एक paper जो basically user guide है और इसके साथ यह है silicon back cover इस phone की protection के लिए और यहां adapter है इस phone को charge करने के लिए इस phone की design में कुछ खास नहीं है यह phone दिखने में वैसा ही है जैसा कि बाकी के phone इस price range में दिखते हैं डिस्प्ले के ऊपर यहां dual camera है और साथ में front LED flash भी है डिस्प्ले के नीचे तीन capacity touch keys है बाई तरब देखें तो बाई तरब दाई तरब power button है और sim card tray है पीछे की तरब जाए तो यहां उपर single rear camera है और LED flash है और यहां बीच में fingerprint sensor है और MobiStar branding है बेस साइट पर देखें तो यहां speaker है और micro USB port है overall इस phone की design ठीक है फ्रस लिपरी है लेकिन अच्छी बात यह है कि आपको box के अंदर ही back cover मिल जाता है अब अगर डिस्प्ले की बात करें तो यहां 5.5 inch का full HD display मिलता है जो कि एक अच्छी बात है डिस्प्ले की viewing angles भी बढ़िय फिलहाल तो आप यह जान लो कि इस UI की वज़े से इस phone की performance में कोई problem फिलहाल तो मुझे नहीं मिली यहां आपको मिलता है 1.4 GHz का octa core snapdragon 430 processor edino 505 GPU और 3GB RAM प्राइस के साब से यह setup बढ़िया है और फिलहाल को जितना भी मैंने इस phone को यूज करा performance इस phone की बढ़िया लगी मु मिलता है hybrid slot यानि आप dual sim या एक sim और एक microSD card slot ही यूज कर सकते हैं अगर बात कने camera की तो यहां आपको मिलता है single rear camera जो कि यह 13 megapixels का और साथ में LV flash भी है सामने की तरफ है dual camera जिसमें एक है 13 megapixel sensor और दूसरा है 8 megapixel sensor secondary sensor यहां wide angle source खीचने के लिए है camera के बारे में detail में हम बाद फोन में पीछे की तरफ fingerprint sensor भी है और यह बहुत बढ़िया काम करता है जैसा की company claim करती है यह fast है bottom firing speaker है जो कि बढ़िया काम करता है in call sound भी बढ़िया है अगर बात करने connectivity features की तो यहां आपको voice over LTE के साथ साथ video over LTE भी मिलता है जो कि इंडिया में बहुत साए smart phones में नहीं होत उसके अलावा इसमें Wi-Fi है Bluetooth है और Micro USB जैसे connectivity options है 3000 mmH की बैटरी मिलती है जो कि ठीटा को form करेगी लेकिन कैसा करेगी इसके बारे में बताऊंगा मैं आपको इस phone के full review वीडियो में ये तो हुई बात Movie Star X को डूल की price के साथ से इस phone के specification सही लग रहे है लेकिन इस phone के बारे में बाकी की बात हम करेंगे इस phone के review वीडियो में एक और बात flip card आपको दे रहा है केवल 100 पे extra में इस phone के साथ एक साल का insurance जिसमें accidental damage या liquid damage दोरों ही cover होगा ये एक अच्छी deal हो सकत है अगर आपको अभी भी कुछ पूछना है तो मीचे comment कर सकते हैं अगर आपने हमाई चनल को subscribe नहीं किया है तो अभी कीजिए इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में झाल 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